अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों। ये देखिए हमारे यहाँ का मौसम कितना अच्छा है। टाइम दोस्तों साढ़े छः बज रहा है। हल्की हल्की बारिश भी हो रही है और हल्का हल्का दोस्तों भूख भी लगी है। तो चलिए कुछ हम चटपटा गर्मा गर्म बनाते हैं। हाँ दोस्तों, हम बनाएँगे गर्मा गर्म चाय, साथ में हम कुछ पकौड़ियाँ भी बनाएँगे। तो वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिएगा। चलिए recipe शुरू करते हैं। भगोने में मैं एक गिलास दूध डाल दी हूँ। आधा गिलास इसमें हम पानी डालेंगे। इसमें हम दो चम्मच चाय पत्ती डाल देते हैं। तो हम चाय बनाएँगे तो चाय को साइड में रख देते हैं उबाल आने के लिए। शक्कर डाल देते हैं मीठे के हिसाब से। चाय को साइड में रख देते हैं पकने के लिए। यहाँ पे मैं kele ki pakaudi बनाऊंगी। तो देखिए यहाँ पे एक केला ले ली हूँ, दोनों साइड से कट कर लेते हैं। इसका हम छिलटा निकाल लेते हैं। छिलटे को मैं अच्छे से ये देखिए निकाल ली हूँ। पानी में हम केले का चिप्स कट कर लेते हैं इस तरह। पानी में डालने से केला काला नहीं पड़ता है। तो ये देखिए इस तरह मैं इसका चिप्स बना ली हूँ। एक दो पानी से इसे हम धुल के साफ़ कर लेते हैं और इसे हम निकाल लेते हैं, पानी से अलग कर लेते हैं केले की चिप्स को। उसी बर्तन में हम इसी कप से डेढ़ कप बेसन ले लेते हैं। तो ये डेढ़ कप बेसन है। मसाला डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो से तीन चुटकी हींग, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच तेल डाल देते हैं, रिफाइन तेल है, बारीक कटा हुआ थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम गाढ़ा घोल बना लेते हैं। तो ये देखिए इसका मैं कुछ इस तरह पेस्ट बना ली हूँ, अच्छे से फेंट ली हूँ। ये देखिए केले के चिप्स को डाल देते हैं, अच्छे से बेसन में हम इस तरह लपेट देते हैं। ढककर इसे हम साइड में रख देते हैं। कढ़ाई में तेल डालेंगे। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तेल गरम हो गया है, केले के पकौड़ी को हम डालते जाएंगे। तो ये देखिए इसमें मैं डाल दी हूँ तेल में। अब इसे हम उलट पलट के फ्राई करेंगे। तो ये देखिए इसको मैं पलट देती हूँ, दोनों तरफ अच्छे से इसे हम फ्राई कर लेते हैं।
ये देखिए kele ki pakaudi बनकर हो गया है तैयार तो इसे हम निकाल लेते हैं। और बाकी जो केले की पकौड़ी बचा हुआ है उसे हम फ्राई भी कर लेते हैं। बारिश के मौसम में इस तरह गर्मा गर्म पकौड़ी और गर्मा गर्म चाय के साथ में पीने का मज़ा ही आ जाता है। ये kele ki pakaudi लास्ट था तो ये भी मैं फ्राई करके निकाल लेती हूँ। और चाय में तीन से चार उबाल आ गया है, चाय भी अच्छे से पक गया है। तो पकौड़ी के साथ में चाय भी छान लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, चाय भी छन गया है। ऐसे गर्मा गर्म केले की पकौड़ी के साथ में गर्मा गर्म चाय इंजॉय करें। इसी तरह नई नई वीडियो देखने के लिए channel ko subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।